हेलो एवरीवन, आज हम Endomembrane system के बारे में स्टडी करेंगे। तो Endomembrane system क्या होता है, इसमें कौन-कौन सी ऑर्गेनलीज आती हैं, जैसे endoplasmic reticulum, Golgi apparatus and lysosomes और वैक्यूल के बारे में हम डिटेल में स्टडी करेंगे। और ये आपके एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, इसमें से बहुत सारे क्वेश्चन जो होते हैं आपके एग्जाम में बनते हैं, ठीक है। तो Endomembrane system क्या होता है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, हम जो है ऑर्गेनलीज के बारे में स्टडी करेंगे। हमने सेल मेम्ब्रेन, सेल वॉल के बारे में डिटेल में स्टडी कर लिया है। अब साइटोप्लाज्म में कौन-कौन सी ऑर्गेनलीज प्रेजेंट होती है उनके बारे में हम डिटेल में स्टडी करेंगे। तो एंडोमेम्ब्रेन स्टडी क्या, Endomembrane system क्या होता है, देखो ऐसी मेम्ब्रेन बाउंडेड ऑर्गेनली जिनके फंक्शन जो होते हैं वो क्या होते हैं, क्लोज कोऑर्डिनेशंस में होते हैं, एक दूसरे से करते हैं, कोऑर्डिनेट करते हैं, उनको हम क्या बोलते हैं, Endomembrane ऑर्गेनली बोलते हैं। उनको हम क्या बोलते हैं, Endomembrane ऑर्गेनली हम उनको बोलते हैं। देखो जैसे मान लो कि आपने क्या करना है, एक बिस्किट लगाने की फैक्ट्री लगानी है, ठीक है। तो बिस्किट लगाने की फैक्ट्री जब लगाओगे तो आप उस फैक्ट्री में डिफरेंट कंपार्टमेंट बनाओगे। एक जहाँ पे आप क्या करोगे, वीट से क्या करोगे, आप उसको फ्लोर में चेंज करेंगे, उसको आटे में चेंज करेंगे। दूसरे वाली यूनिट में आप क्या करेंगे, उस आटे को वेक करोगे, ठीक है, उसको मतलब नीड करोगे, ठीक है। तीसरे वाले आ, क्या बोलते हैं कंपार्टमेंट में क्या करेंगे, उस वहाँ पे उनको छोटे छोटे पीसेस में बिस्किट की शेप में जो है मतलब उनको वेक किया जाएगा, ठीक है। और फोर्थ में क्या करेंगे, आप पैकेजिंग करेंगे। तो इसका मतलब क्या है, उस फैक्ट्री में चारों के चारों सिस्टम क्या है, ये कोऑर्डिनेट कर रहे हैं। एक में क्या हो रहा है, आपका फ्लोर जो है तैयार हो रहा है। दूसरे में क्या हो रहा है कि वहाँ पे नीडिंग की जा रही है आटे की, और उसके बाद जो है मतलब वेकिंग करने के बाद कोई पैकिंग की जाती है। तो वैसे ही हमारे सेल के अंदर भी ऐसी बहुत सारी ऑर्गेनलीज होती हैं जिनके फंक्शंस क्या करते हैं, कोऑर्डिनेट करते हैं एक दूसरे के फंक्शन के साथ। और ऐसी ऑर्गेनलीज को हम क्या बोलते हैं, Endomembrane system का पार्ट बोलते हैं, जिसमें Endoplasmic reticulum आता है, Golgi body आती है, lysosomes एंड vacoules होती हैं। ये चारों ऑर्गेनलीज होती हैं, चारों ऑर्गेनलीज होती हैं, ये Endomembrane system का ही पार्ट है। आपकी क्लोरोप्लास्ट, आपका माइटोकॉन्ड्रिया, ये Endomembrane system का पार्ट नहीं है। क्यों? क्योंकि इनके फंक्शन जो होते हैं कोऑर्डिनेट नहीं करते हैं, ठीक है। तो it consist दो while each of the membranous organelles होती है, उनका स्ट्रक्चर जो होता है बहुत ही डिस्टिंक्ट होता है इसकी स्ट्रक्चर में, फंक्शन में, लेकिन many of are many of these are considered together as a endomembrane system because उनके फंक्शन जो होते हैं क्या होते हैं, कोऑर्डिनेट होते हैं, ठीक है। और the Endomembrane system जो होता है इसमें क्या होता है, Endoplasmic reticulum आता है, गोल्जी कॉम्प्लेक्स आता है, lysosomes आते हैं एंड vacoules होते हैं। Endo endoplasmic reticulum, Golgi complex, lysosomes and vacuoles होते हैं, they are the part of Endomembrane system. आपको ये पता होना चाहिए कि Endomembrane system में कौन-कौन सी आपकी जो ऑर्गेनलीज आती हैं। Since the function of mitochondria, chloroplast and peroxisomes होते हैं, they are not coordinated, ठीक है। माइटोकॉन्ड्रिया, क्लोरोप्लास्ट एंड पेरोक्सिसोम्स उनके फंक्शन जो होते हैं कोऑर्डिनेट नहीं होते हैं अब अब कंपोनेंट के साथ, hence these are not considered as a part of endomembrane system. इनको हम Endomembrane system का पार्ट नहीं मानते हैं, ठीक है। सबसे पहले आपकी कौन सी ऑर्गेनली आती है, Endoplasmic reticulum के बारे में हम डिटेल में स्टडी करेंगे, आप डायग्राम को यहाँ देख सकते हैं, ठीक है। तो Endoplasmic reticulum जो है एक network of tube like structure है जो कि हमारे साइटोप्लाज्म में जो होते हैं प्रेजेंट होते हैं। आपके साइटोप्लाज्म में क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं। एंडोप्लाज्म जो होते हैं ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होते हैं जो कि हमारे साइटोप्लाज्म में क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं। ये हमारे सेल के अंदर जो स्पेस है उसको दो भागों में क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं। ये हमारे जो सेल के बीच में जो स्पेस होता है उसको दो भागों में डिवाइड करते हैं। जैसे मान लो ये सेल है, ये सेल है, ये जो है आपका Endoplasmic reticulum है, ये आपका Endoplasmic reticulum है। जो स्पेस इसके बाहर होगा उसको हम बोलेंगे एक्स्ट्रा ल्यूमिनल स्पेस, जो कि साइटोप्लाज्म है, और जो स्पेस इसके अंदर होगा उसको हम क्या बोलेंगे, ल्यूमिनल स्पेस बोलेंगे। तो इसका मतलब क्या है, हमारे जो है मतलब इंटरसेलुलर स्पेस को क्या करता है, ये दो भागों में डिवाइड करता है, ल्यूमिनल और एक्स्ट्रा ल्यूमिनल साइटोप्लाज्म में, ठीक है। और ये क्या होते हैं आपके जो Endoplasmic reticulum होते हैं, जैसे मान लो ये सेल है, ठीक है, ये न्यूक्लियस है, ये न्यूक्लियस और प्लाज्मा, प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बीच में क्या करते हैं, ये रन करते हैं। तो इसका मतलब क्या है, ये एक जो है मतलब कि they can be extend from nuclear envelope to plasma membrane, ठीक है। उसके बाद Endoplasmic reticulum जो होते हैं इसमें क्या होते हैं, तीन काइंड के स्ट्रक्चर जो होते हैं प्रेजेंट होते हैं। तीन काइंड के स्ट्रक्चर जो होते हैं क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं। कौन कौन से आपके सिस्टर्ने होते हैं, ठीक है, सिस्टर्ने जो होते हैं ये उन सेल्स में पाए जाएँगे, उन सेल के Endoplasmic reticulum पाए जाएँगे जिनके पास काफ़ी ज़्यादा सिस्टर्न, सिंथेटिक रोल होता है। सिस्टर्ने कैसे होते हैं, ये ट्यूब लाइक होते हैं और आपके जो होते हैं ये ऐसे प्रेजेंट होते हैं। सिस्टर्ने जो होते हैं ये ट्यूब लाइक होते हैं और आपस में क्या होते हैं, इंटरकनेक्टेड होते हैं। ये उन सेल्स में पाए जाते हैं जहाँ पे सिंथेटिक एक्टिविटीज होती है बहुत ही ज़्यादा होती है। ट्यूब्यूल्स ये ट्यूब लाइक होते हैं, ये भी कैसे होते हैं, ट्यूबुल, ट्यूब्यूल्स होते हैं, ये ट्यूब लाइक होते हैं, ठीक है, ट्यूब लाइक होते हैं, ब्रांच्ड भी हो सकते हैं, अनब्रांच्ड भी हो सकते हैं। ये क्या करते हैं, ये केवल लिपिड और स्टीरॉयड की सिंथेसिस करते हैं। ट्यूब्यूल्स होते हैं आपके लिपिड और स्टीरॉयड की जो है मतलब सिंथेसिस करते हैं। और तीसरा पार्ट क्या होते हैं, आपके Endoplasmic reticulum में वेसिकल प्रेजेंट होते हैं, वेसिकल प्रेजेंट होते हैं और वेसिकल्स क्या होते हैं, they are the membrane bound vacuole बनाते हैं, ये वैक्यूल बनाते हैं, lysosomes बनाते हैं, याद रखना, ये आगे चल के वैक्यूल बनाएँगे, lysosomes बनाएँगे।
आपके Endoplasmic reticulum जो होते हैं मेनली दो टाइप के होते हैं, on the basis of presence और एब्सेंस ऑफ राइबोसोम। अगर हमारे Endoplasmic reticulum के ऊपर राइबोसोम जो होते हैं अटैच्ड होते हैं तो ये क्या करेंगे, ये हमारे Endoplasmic reticulum को रफ अपीयर करवाएँगे। Hence that endoplasmic reticulum is called as a, uh, rough endoplasmic reticulum. और इसका मेन काम क्या होगा, प्रोटीन के सिंथेसिस में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, प्रोटीन के सिंथेसिस में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। और स्मूथ में क्या होते हैं, इसमें जो होते हैं केवल राइबोसोम जो होते हैं वो एब्सेंट होते हैं, ठीक है। इसमें ट्यूब्यूल और वेसिकल का ही मिलकर बना होता है और इसका मेन काम क्या होता है आपका लिपिड और स्टेरॉइड फॉर्मेशन करना, लिपिड और स्टेरॉइड फॉर्मेशन करना। तो आप देख सकते हैं NCERT में कि इलेक्ट्रॉनिक माइक्रोस्कोपिक जो है स्ट्रक्चर अगर हम देखें यूकैरियोटिक सेल्स का, तो यहाँ पे क्या होते हैं, रेटिकुलम लाइक स्ट्रक्चर जो होते हैं प्रेजेंट होते हैं हमारे साइटोप्लाज्म में, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, इसको हम क्या बोलते हैं, Endoplasmic reticulum बोलते हैं, ठीक है। और हेंस Endoplasmic reticulum जो होता है हमारे इंटरसेलुलर स्पेस को क्या करता है, दो भागों में डिवाइड करता है, ल्यूमिनल स्पेस और एक्स्ट्रा ल्यूमिनल स्पेस, जो जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया है, ल्यूमिनल स्पेस और एक्स्ट्रा ल्यूमिनल स्पेस जिसको हम बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद Endoplasmic reticulum जो होता है इसके पास क्या होता है, राइबोसोम जो होते हैं वो अटैच्ड होते हैं ऑन द आउटर सरफेस, और ऐसा Endoplasmic reticulum जिसके ऊपर राइबोसोम अटैच है उसको हम क्या बोलेंगे, रफ Endoplasmic reticulum बोलेंगे। The endoplasmic reticulum bearing ribosome on their surface is called as the rough endoplasmic reticulum, और in the absence of ribosome they appear smooth and are called smooth endoplasmic reticulum बोलेंगे, स्मूथ Endoplasmic reticulum हम बोलेंगे। रफ Endoplasmic reticulum कहाँ पाया जाता है? रफ Endoplasmic reticulum जो होता है ये उन सेल्स में पाया जाता है जहाँ पे ज़्यादा जो है का क्या होती है, प्रोटीन सिंथेसिस का काम होता है, एक्सक्रीशन का काम होता है। तो रफ Endoplasmic reticulum जो होता है observe in cell actively involve in the protein synthesis and secretion और they are extensive and continuous with the outer membrane of the nucleus. ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन और प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बीच में क्या करते हैं, रन करते हैं, मैंने आपको बता दिया है। उसके बाद स्मूथ Endoplasmic reticulum जो होते हैं ये मेन जो है ट्यूब्यूल और वेसिकल के ही बने होते हैं, इनमें सिस्टर्ने जो होते हैं एब्सेंट होते हैं। ये जो होते हैं ये मेजर साइट है सिंथेसिस ऑफ लिपिड की। और इन एनिमल सेल्स में क्या होते हैं, लिपिड लाइक स्टेरॉइड हार्मोन जो होते हैं, आपके जो ऐसे हार्मोन जो कि कोलेस्ट्रॉल से बनते हैं, स्टेरॉइड से बनते हैं, वो कहाँ बनते हैं, हमारे स्मूथ Endoplasmic reticulum में ही बनते हैं। तो this is all about, all about the rough endoplasmic reticulum. तो रफ Endoplasmic reticulum क्या होता है, देखो फंक्शंस क्या होते हैं, ये प्रोटीन सिंथेसिस का काम करता है, एक्सक्रीशन का काम करता है। रफ Endoplasmic reticulum के पास ऐसे एंजाइम होते हैं जो कि ग्लाइकोसाइलेशन करते हैं एंड ऐसे एंजाइम के प्रिकर्सर बनाते हैं जो कि आगे चल के जो है मतलब आपके लाइसोसोम बनाएगा, वैक्यूल बनाएगा Golgi body के थ्रू, ठीक है। और स्मूथ Endoplasmic reticulum जो होते हैं यहाँ पे लिपिड बनता है और बहुत सारे स्टीरॉयड लाइक हार्मोन जो होते हैं हमारे स्मूथ Endoplasmic reticulum में ही बनते हैं। और स्मूथ Endoplasmic reticulum क्या करेगा, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये डिटॉक्सिफिकेशन करता है of a drug and xenobiotics, ये डिटॉक्सिफिकेशन करता है ड्रग्स एंड जीनोबायोटिक्स के, ठीक है, उनको करता है मतलब डिस्ट्रॉय करता है, ठीक है, ये भी आपने याद रखना है। उसके बाद है नेक्स्ट है that is Golgi body या गोल्जी अपरेटस जिसको हम बोलते हैं। देखो Golgi body सबसे पहले किसने देखी गई थी, यदि it is Golgi body was observe by Camillo Golgi. तो Camillo Golgi first observe Golgi body in in किसमें करेंगे, in the network of nerve cell of barn owl and cat, ठीक है। ये जो Golgi body थी ये किसमें देखी गई थी, सबसे पहले nerve cell of barn owl और कैट में देखी गई थी। किसने देखी थी, कैमिलो गोल्जी, उसी के नाम पे Golgi body नाम रख दिया। और Golgi body जो होती हैं ये क्या प्रेजेंट हुई, ये सभी यूकैरियोटिक सेल में प्रेजेंट होती है। मैंने आपको पहले बताया कि यूकैरियोटिक सेल्स में मेम्ब्रेन बाउंडेड ऑर्गेनेल्स होती हैं, वो प्रेजेंट होती हैं, लेकिन प्रोकैरियोटिक सेल्स में मेम्ब्रेन बाउंडेड ऑर्गेनेल्स होती हैं वो क्या होती हैं, एब्सेंट होती हैं, ठीक है। लेकिन आपके जो कहाँ कहाँ पे एब्सेंट होगी, एक तो प्रोकैरियोट में Golgi body एब्सेंट होगी, उसके बाद male gamete of bryophyte, male gamete of bryophyte and male gamete of pteridophyte आप ऐड कर सकते हैं, male gamete of bryophyte and male gamete of bryophyte pteridophyte में भी क्या होती है, एब्सेंट होती है। आरबीसी में भी मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल्स एब्सेंट होती है। सीव ट्यूब ऑफ प्लांट में भी, सीव ट्यूब ऑफ प्लांट और सीव ट्यूब्स जो जो हमारी सीव ट्यूब होती हैं प्लांट में, उनमें भी Golgi body एब्सेंट होती है और साथ में फंजाई में भी Golgi body एब्सेंट होती है, ठीक है। और एनिमल सेल्स में, इन एनिमल सेल में क्या होता है, Golgi body जो होती है, ठीक है, Golgi body जो होती है, ठीक है, इसमें क्या होता है, consist of single connected complex, जैसे आपके डायग्राम में दे रखा है, ठीक है, डायग्राम में दे रखा है, कनेक्टेड कॉम्प्लेक्स होते हैं। और इन प्लांट सेल में क्या होता है, Golgi body जो होती है is form by unconnected unit called as the dictyosome. जैसे मान लो अगर मैं बनाऊं, जैसे ये आपका ये बनाया ना, ये एनिमल सेल की Golgi body को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है, लेकिन प्लांट सेल में क्या होता है, आपके जो होते हैं ये अनकनेक्टेड होते हैं, तो इनको हम क्या बोलते हैं, डिक्टियोसोम बोलते हैं, ठीक है, इसी को हम क्या बोलते हैं, डिक्टियोसोम बोलते हैं। तो एनिमल सेल्स में क्या है, एनिमल सेल्स में क्या होते हैं कि आपके सिंगल और कनेक्टेड कॉम्प्लेक्स होता है, और प्लांट सेल में क्या होता है, अनकनेक्टेड जो होते हैं कॉम्प्लेक्स होते हैं, उनको हम डिक्टियोसोम बोलते हैं। आप उसको लिख सकते हो डिक्टियोसोम जो है उसको बोलते हैं, डिक्टियोसोम उसको हम बोलते हैं, ठीक है।
उसके बाद Golgi body में भी क्या होता है, Golgi body में भी क्या होता है, यहाँ पे जो है आप देख सकते हैं Golgi body में क्या होता है, they consist of many flat disc shape sac और सिस्टर्ने होते हैं, सिस्टर्ने हैं। जैसे हमने Endoplasmic reticulum में पढ़ा वैसे इसमें भी क्या होते हैं, सिस्टर्ने होते हैं, वेसिकल्स होते हैं, ट्यूब्यूल्स होते हैं, वैक्यूल होते हैं, और these are stack parallel to each other और बेरिड नंबर ऑफ सिस्टर्नेज होते हैं, ये प्रेजेंट होते हैं हमारी Golgi body में। आप देख सकते हैं बहुत सारे सिस्टर्नेज होते हैं, प्रेजेंट होते हैं, आपस में इंटरकनेक्टेड होते हैं। Golgi body के सिस्टर्ने जो होते हैं ये होते हैं arranged concentrically near the nucleus with distinct convex cis और फॉर्मिंग फेज होती है, सिस और फॉर्मिंग फेज होती है, forming phase and concave trans और मैच्योरिंग फेज, ठीक है। सिस एंड ट्रांस फेज होती है, आ, दोनों डिफरेंट होती हैं बट इंटरकनेक्टेड। जैसे मान लो, जैसे मैं आपको बताऊँ सिस और ट्रांस फेज क्या होती है, जैसे मान लो कि आपकी ये सेल है, ठीक है, आपकी ये सेल है, यहाँ पे न्यूक्लियस है, ठीक है, यहाँ पे Endoplasmic reticulum है, ठीक है, ये रेटिकुलम मान लो, तो यहाँ पे क्या होता है, कन्वेक्स स्टेज होती है Golgi body की, कन्वेक्स स्टेज होगी वो Golgi body की, ऐसे होती है, कन्वेक्स स्टेज होती है। इसमें क्या होता है, आपके Endoplasmic reticulum से वेसिकल आएंगे, वो यहाँ फ्यूज होंगे, तो इसको हम बोलेंगे सिस फेज। क्या बोलेंगे इसको हम, सिस फेज बोलेंगे। और इसको यहाँ पे क्या हो रहे हैं, वेसिकल फॉर्म हो रहे हैं, तो इसको हम फॉर्मिंग फेज भी बोलेंगे। और यहाँ से वेसिकल क्या हो जाएंगे, रिलीज हो जाएंगे, ठीक है, इसको हम क्या बोलेंगे, कनकेव और जो है मैच्योरिंग फेज भी इसको बोला जाएगा। तो ये जो है सिस फेज होगी और this is called as a maturing phase और ट्रांस फेज भी इसको बोलते हैं। तो आपकी Golgi body के पास क्या होती हैं, दो फेज होती हैं, that is cis phase and trans phase. तो दोबारा बताते हैं इनको, ठीक है। क्या होता है कि आपकी जो है Golgi body में क्या होता है, सिस्टर्ने आर कंसेंट्रिकली अरेंज होते हैं near the nucleus with distinct convex convex cis और forming phase and concave trans phase और मैच्योरिंग फेज। और सिस एंड ट्रांस फेज होती हैं और रिलीज होती हैं और एंटायरली डिफरेंट होती हैं, लेकिन इंटरकनेक्टेड होती हैं। अब देखो Golgi body के मेन फंक्शंस क्या होते हैं। Number one, packaging and storage of material करना। जैसे आपने Endoplasmic reticulum में क्या होता है कि वहाँ पे प्रोटीन बनती है क्योंकि राइबोसोम अटैच्ड है, उस प्रोटीन की पैकेजिंग की जाती है, स्टोरेज की जाती है। तो Golgi body का मेन काम जो है वो पैकेजिंग करना मटेरियल की, और फिर उसको क्या किया जाएगा, सेल के अंदर या तो रिलीज़ किया जाएगा या तो सेल के बाहर उसको बॉडी के बाहर जो उसको स्क्रीट किया जाएगा। तो वही है, material to be packed in the form of vesicle from E R. जो ई आर से वेसिकल आया वो फ्यूज हो गया कहाँ पे, आपकी Golgi body में, और Golgi body की सिस फेज में, और Golgi body की फिर ट्रांस फेज से वो रिलीज हो गया। जैसे मान लो कि ये ई आर है, ये ई आर है, ये Golgi body है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, जो है आपका जो यहाँ से वेसिकल आया और वो कहाँ किया, वो सिस फेज में क्या हुआ, फ्यूज़ हो गया, और यहाँ से जो मॉडिफिकेशन करके पैकेजिंग होके वो मैच्योरिंग फेज या जो है ट्रांसफेज से वो रिलीज हो गया। तो वही चीज़ है, पैकेजिंग में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ठीक है। और उस फिर मटेरियल को या तो सेल के अंदर और सेल के बाहर जो है रिलीज़ किया जाता है। तो material is to be packaged in the form of vesicle from the E R जो है Endoplasmic reticulum फ्यूज कर जाता है cis face of Golgi apparatus and move toward the maturing phase. और this explain why the Golgi body जो होती है remain in close association of endoplasmic reticulum. ये हमें एक्सप्लेन करता है क्यों Golgi body जो होती है it is a part of endomembrane system, क्यों Golgi body जो होती है आपके जो मतलब Endoplasmic reticulum के साथ साथ जो मतलब पाई जाती है, ये आप देख सकते हैं। उसके बाद नंबर ऑफ प्रोटीन जो होती हैं, जो आपके राइबोसोम होते हैं endoplasmic reticulum, rough endoplasmic reticulum में, उनके साथ क्या होती है वो बनती तो है लेकिन उसको मॉडिफाई किया जाता है Golgi body में, उनको एंजाइम में चेंज किया जाता है Golgi body में। तो वही चीज़ है, number of protein that is synthesized, synthesized in the cisternae of the that is ribosome on the endoplasmic reticulum are modified in the cisternae of Golgi apparatus before they are released from its trans face. तो जब जैसे रिलीज होने से पहले उनको क्या किया जाएगा, मॉडिफाई किया जाएगा। और Golgi body जो होती है it is very very important site for formation of glycoprotein और लिपिड। जब लिपिड में कार्बोहाइड्रेट को ऐड कर दो तो ग्लाइकोलिपिड बन गया। जब लिपिड में जो, जब प्रोटीन में कार्बोहाइड्रेट ऐड कर लेते तो हम ग्लाइकोप्रोटीन बनता है। तो ग्लाइकोप्रोटीन और आपका जो ग्लाइकोलिपिड्स होते हैं कहाँ बनते हैं आपके, कहाँ बनते हैं आपके, आपके जो Golgi body में ही बनते हैं। और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट जो स्पर्मेटोजोआ का, जो स्पर्म का जो एक्रोसोम होता है that is the modification of the Golgi body. जो एक्रोसोम बनता है, एक्रोसोम बनता है कहाँ पे आपके जो स्पर्म है that is modification of Golgi body से बनता है, Golgi body से ही बनता है। This is all about your Golgi body. अब है नेक्स्ट है, अब Golgi body से जो वेसिकल निकलेंगे वो लाइसोसोम होंगे, उनमें डिफरेंट एंजाइम होते हैं। तो लाइसोसोम जो होते हैं इनको सबसे पहले जो रिपोर्ट किया गया था वो किसको किया था, क्रिस्टन डी डुबे। डी डुबे ने क्या किया था इनको जो मतलब डिस्कवर किया था, डी डुबे ने जो इनको मतलब क्रिश्चियन डी डुबे, ठीक है, आप ऐसे लिख सकते हैं क्रिश्चियन डी डुबे जो है इनको क्या किया था, लाइसोसोम को डिस्कवर किया था, क्रिश्चियन डी डुबे, ठीक है। उसके बाद क्या है, बोलता है कि ये सिंगल मेम्ब्रेन बाउंड है। देखो ये सिंगल मेम्ब्रेन बाउंड है, ये भी आपने याद रखना है। स्मॉल होते हैं, वेसिकुलर ऑर्गेनलीज होती हैं, इसके अंदर बहुत सारे क्या होते हैं बेटा, हाइड्रोलिटिक एंजाइम होते हैं। तो ये क्या है, ये single membrane bounded vesicular structure होते हैं। ये क्या बनते हैं, Golgi body से ही बनते हैं, Golgi body से ही बनते हैं, ठीक है। और these are membrane bounded structure that form by process of packaging in Golgi body. देखो एंड जो प्रोटीन बनी ना वो कहाँ बनी, आपके रफ Endoplasmic reticulum में बनी, और उस प्रोटीन को जो है मॉडिफाई कर दिया गया एंजाइम में, Golgi body में, और Golgi body के मैच्योरिंग फेज से ये वेसिकल रिलीज होते हैं और ये क्या बनाएंगे, वो एंजाइम बना देंगे। और ये आइसोलेटेड जो लाइसोसोम वेसिकल्स होते हैं ये क्या होते हैं, इसमें सारे टाइप के जो है मतलब हाइड्रोलिटिक एंजाइम जो होते हैं वो प्रेजेंट होते हैं। हाइड्रोलेसिस एंजाइम होते हैं जैसे लाइपेज जो कि फैटी एसिड का ब्रेकडाउन करते हैं, प्रोटीज जो कि प्रोटीन का ब्रेकडाउन करते हैं, कार्बोहाइड्रेट जो कि कार्बोहाइड्रेट का ब्रेकडाउन करते हैं एसिडिक पीएच कंडीशंस में। तो ये एसिडिक पीएच कंडीशंस में क्या करेंगे, मतलब ये जो मतलब एक्ट करते हैं, ये तभी एक्टिव होते हैं सारे के सारे एंजाइम। और lysosomes को हम क्या बोलते हैं, lysosomes को हम सुसाइडल बैग भी बोलते हैं। क्यों? क्योंकि जैसे मान लो कि आपकी सेल में इंजरी होगी तो सारा का सारा लाइसोसोम क्या करेगा, बस्ट कर जाएगा, और जैसे ही बस्ट करेगा तो सेल को पूरा का पूरा जो होगा डाइजेस्ट करेगा। Hence they are called as a suicidal bag, ठीक है। तो lysosomes होते हैं ये हमारे एनिमल सेल में पाए जाते हैं, सभी एनिमल सेल में पाए जाते हैं, एक्सेप्ट आरबीसी में तो नहीं होंगे, आरबीसी में तो नहीं होंगे। और इन प्लांट और फंजाई में जो होते हैं lysosomes एब्सेंट होते हैं। इनका जो फंक्शन होता है वो कौन लेता है, वो वैक्यूल करते हैं। वैक्यूल्स होते हैं, they take over the function of lysosome. तो अब देखो एनसीईआरटी क्या बोलती है, <clears throat> lysosome जो होते हैं these are membrane bound vesicular structure होते हैं that form by process of packaging in the Golgi body. और द आइसोलेटेड लाइसोसोम वेसिकल्स होते हैं have been found to be very rich in almost all type of hydrolytic enzyme. Hydrolytic enzyme जो कि वाटर की एडिशन करके ब्रेक डाउन करेंगे, लाइपेज होंगे, प्रोटीएज होंगे, कार्बोहाइड्रेट्स होंगे, जो कि एसिडिक पीएच के ऊपर क्या होते हैं वो एक्टिव होते हैं। और दीज एंजाइम जो होते हैं they are capable of digesting carbohydrates, protein, lipid and nucleic acid को क्या करते हैं ये मतलब डाइजेस्ट करते हैं, ठीक है। उसके बाद आता है आपका वैक्यूल। वैक्यूल जो होता है is membrane bound space found in the cytoplasm. Membrane bound space होता है जो कि साइटोप्लाज्म में पाया जाता है, और क-, इसके अंदर वाटर होता है, सैप होता है, एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट होते हैं और अदर मटेरियल होते हैं that not useful for the cell, जो कि सेल के लिए यूजफुल नहीं होते हैं। और इसमें क्या होता है, it is also bound by a single membrane that is called as the tonoplast. कई बार क्वेश्चन आया है कि जो है वैक्यूल की मेम्ब्रेन का नाम क्या होता है, tonoplast is the name of the vacuole membrane. और in plant cell the vacuole can occupy up to 90% of 90% of the volume of the cell. मैंने आपको बताया था प्लांट सेल और एनिमल सेल में क्या डिफरेंस होता है कि प्लांट सेल में जो वैक्यूल होता है वो लार्ज साइज का होता है as comparison to animal cell. तो वहाँ पे प्लांट सेल में जो वैक्यूल है वो 90% जो होता है वो ऑक्यूपाई करता है। और इन प्लांट सेल टोनोप्लास्ट जो होता है इसमें क्या होता है, आपको बहुत सारे, अ, जो आपके जैसे मान लो कि ये वैक्यूल है, टोनोप्लास्ट इसकी मेम्ब्रेन है, इसमें क्या होता है बहुत सारे मॉलिक्यूल का जो है मतलब ट्रांसपोर्ट होता है इनसाइड और आउटसाइड जो होता है इस वैक्यूल्स में ट्रांसपोर्ट होगा। तो in plant cell tonoplast facilitate the transport of a number of ions and other material against the concentration gradient into vacuole. Hence the concentration जो होती है ऑब्वियसली हाई होती है, जितने भी मटेरियल हैं उनकी कंसंट्रेशन जो होती है वो हाई होती है वैक्यूल में देन इन द साइटोप्लाज्म। क्यों? क्योंकि अगेंस्ट द कंसंट्रेशन जो होती है वो ट्रांसपोर्ट होती है, ठीक है। और इन अमीबा या फ्रेश वाटर ऑर्गेनिज्म जितने भी हैं आपके सिंगल सेल यूकैरियोट्स में, उनमें क्या होता है, कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल होता है। किसके लिए? For osmo regulation and excretion के लिए। ऑस्मो रेगुलेशन क्या होता है? Maintenance of Water and ionic balance inside the body is called as the osmoregulation. तो इन अमीबा में कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल प्रेजेंट होता है, is a very very important role होता है इसका। और कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल देखने में कैसा होता है, ऐसा होता है देखने में, ठीक है। यहाँ पे जो है कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल जो होता है कैसा होता है, ये ऐसा होता है, ठीक है। और यहाँ पे जो होता है ऐसे रेडिएटिंग कैनाल प्रेजेंट होती है, ठीक है। कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल का काम क्या होता है, ये ऑस्मोरेगुलेशन में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ऑस्मोरेगुलेशन में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, एक्सक्रीशन में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ताकि सेल हमारी बर्स्ट ना हो जाए एंडोस्मोसिस से। In many cells as in protist food vacuoles भी क्या होते हैं, ये बनते हैं by engulfing the food particle. जैसे मान लो कोई आपका ऑर्गेनिज्म है, ठीक है, आपका कोई ऑर्गेनिज्म है, वो क्या बनाएगा, वो जैसे ही बनाएगा यहाँ पे इन्वेजिनेशन हो जाएगी और फूड वैक्यूल बन जाएगा। ऐसे बहुत सारे फूड वैक्यूल जो है बन जाते हैं ऑर्गेनिज्म के अंदर, तो ये भी क्या होते हैं, वैक्यूल ही होते हैं। तो this is all about your this is all about your endomembrane system. Endomembrane system में कितनी ऑर्गेनलीज आती हैं, Endoplasmic reticulum आता है, Golgi body आती है, lysosomes आते हैं और आपके जो है vacoules होते हैं, they are the part of endomembrane system. लेकिन mitochondria, chloroplast and peroxisomes they are the not the part of the endomembrane system. क्यों? Their functions होते हैं they are not coordinated, उनके फंक्शंस जो होते हैं वो कोऑर्डिनेट नहीं करते हैं, hence they are not the part of endomembrane system. ठीक है, तो this is all about your endomembrane system. Okay.